आपको क्या करना है सबसे पहले सिग्नल्स के क्लासिफिकेशन पढ़ने कि कितने तरीके के सिग्नल्स होते हैं और उसी में पहला चैप्टर खतम हो जाएगा यानि पहले चैप्टर में आपको क्या क्या सीखना है आपको continuous and discrete time signals सीखने फिर आपको सीखना है even and odd signals फिर आपको even conjugate और conjugate, periodic, non-periodic, orthogonal, non-orthogonal, energy, power, causal, non-causal इतने सारे signals के आपको category सीखने इसके अलावा आपको bounded, unbounded, absolutely integrable और left-sided, right-sided, both-sided ठीक है तो आप ये भी note करेंगे कि आपको कौन-कौन से signals पढ़ने है तो ये सारे signals one by one हम लोग पढ़ से चले जाएगे और जैसे ही ये category खतम होगी आ पढ़ना उतना आसान नहीं है और इनको पढ़ने के लिए आपको थोड़ा सा patience चाहिए और हर एक चीज़ का मैं आपको ultimately shortcut के साथ-साथ एक approach भी सिखाऊंगा कि आप question को directly कैसे approach कर से तो कैसे जो solution डेल पेज में जाने वाला वो आप एक दो line में कर सकते हो बाकि जिन लोगो ने crash course किया होगा या फिर जिन लोगों ने उम्मेद बैर जॉइन किया होगा उनको काफे कुछ सीखने को मिला होगा सिर्फ crash course में तो खेर यह तो comprehensive course है यहाँ पे तो आप बहुत कुछ सीख जाओगों ठीक है कि अच्छा जितने लोग प्रेजेंट हो यार वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और चैनल को शेयर भी कर देना कि डन नेक्स्ट पर आईए एक नाइन टेम नोट्स बनाते रहना जैसा कि अंकित सर्मी भी बोला कि मल्टी कलर पैन लेलो स्केल वगरा सब कुछ लेके बहतरी नोट्स बनाते रहो और जब पूरे नोट्स बन जाए तो वो नोट्स हमारे साथ भी शेयर कर देना खीक है तो उसका पीडिएफ बनाके त छलो आते आप नेक्स पॉइंट पे अब चले हैं सबसे पहली एक बोलते फ्याद सब्सक्राइबया चलो आते बंडीक स्क्राइब करें ऐसे तक अब आप से पॉइंड पूस्टा आउं है एक मैं इस क्वेस्ट पूश्टा हूं आप आप मुझे बताई एक सिम्पल सा क्व जल्दी से बताने हैं सबीए बोलता हूं कि एक signal लेलो और यह signal continuous है तो आपके दिमाग में यह सुनके क्या थोट आता है आपको आपको मुझे बताना है फिर मैं आपको बताता हूं कि आपके दिमाग में असल में क्या थोट आना चीए अब देखो अब उल्टा चलेगा ना अब जब समय का पहिया घूमेगा तो उल्टा चलेगा इस बार तुम लोग वापस हमको PDF दोगे पूरे notes का complete notes का ठीक है जो भी 300-300 page के notes बनेगे उसका PDF बनाओगे सुन्दर तरीके से और उसका PDF हम से share भी करोगे ठीक है ओके fine चलो ठीक है समझ लोग कि अगर तुम्हारा को इंटर्व्यू ले रहा है और तुमसे पूछता है कि what is continuous signal तो कुछ लोग बता रहे हैं exist at every point कुछ लोग बता रहे हैं कुछ और कुछ लोग बता रहे हैं कुछ अगर मुझसे कोई पूछता कि what is continuous signal तो वापस मैं उससे पलेट के question पूछता है कि भाई तुम्हें continuous signal जानना है पहले यह तो बताओ कि तुम amplitude में continuity जानना चाहते हो या time में continuity जानना चाहते हो किसी भी signal का जब graph बनाते हो या signal को plot करते हो तो obviously 2 axis आपको मिलती है कौन-कौन सी 2 axis आपको दिख जाती है वो भी एक वर्टिकल एक्सेस एक horizontal एकसेस वर्टिकल एकसेस का मतलब क्या होता है वर्टिकल एकसेस का जो मतलब होता है उसका मतलब होता है जनरली हम लोग क्या लेके चलते है टॉक अब यहाँ पर थोड़ा सा focus हो के मेरे बात सुनिये अब आपको लिखने का time दे के चलते हैं amplitude और इस वाली एकसेस को time या frequency whatever तो अगर कोई मुझसे पूछते है कि what is continuous signal तो मैं वापस उसे पलेट के question पूछता कि भाई पहले तुम यह बताओ कि continuity तुमको जाननी कहां पे है तुमको amplitude में continuity जाननी है या तुमको time की continuity जाननी है अगर तो वो बोलता है कि मु वाले चैप्टर के बाद जो continuity वाला चैप्टर आता है उसमें आप कहां की continuity चेक करते हो वहाँ पर आप amplitude की continuity चेक करते हो कैसे चेक करते हो आप बोलतो हो left hand limit right hand limit functional value तीनों बराबर होनी चाहिए और उसके साथ साथ वह finite भी होनी चाहिए तो left hand limit का मतलब क्या हुआ amplitude की value तो ह clarity के साथ हमें बोलना चाहिए कि हमारा signal continuous in amplitude है अगर तो वह हमसे पूछता है कि नहीं हमें continuity in time बताओ तो उसको भेज़ देंगे signal system के पास जो भाई signal system वाले चैप्टर में signal system में जहां पी continuous word यूज होता है default word उसके साथ हमीशा time लग जाता है या अगर मैं कभी बोल देता जैसे वह movie आपने देखिए कि इसमें दुग्गल साहब रहते है चिसे दिन कुसे दिन इंजीनियर बने होते है कुछ और मोवी का नाम भूल गया है अगर आपको याद hypothesis अज़ा रहते हैं कि आज आज दुगल साहब इंस्पेकर बने हुए और यह बने हुए certificates यह प्रिटूट की बाद कर रहें जब यहीं वापस से सिग्नल सिस्टम पढ़ाने आ जाओंगा और मैं बोलूँगा कंटिन्यों सिग्नल तो आप समझाना आज भी सर दुगल साफ बने बटा सिग्नल सिस्टम पढ़ा रहें तो शायद इस टाइम पर वो किसके बाद करोंगे अगर मैं पूछता हूँ वाट इस कंटिन्यों सिग्नल तो वापस से तुम पलट के पूछोगे कि पहले यह बताओ कि कहा की कंटिन्योंटी तुम चेक करना चाहते है चलो तो यह पॉइंट अब सबको क्लियर हुआ कि आगे से अगर हमको लिखा हमको यह बुला जाता है कि एक सिग्नल कंटिन्योंस है तो हम इतनी आसानी से कंविंस नहीं होने वाले हम उससे पूछेंगे कि क्या तुम कंटिन्योंटीन अंप्लिट्यूट की बात कर रहो उस केस में आपका यह लिमिटिंग वैलू बराबर होनी चाहिए फंक्शनल वैलू के साथ के साथ यह फाइ थोड़ा सा फोकस करिए शब्दों को पकड़ने की कोशिश करिए जैसे कभी टीचर के मुझसे कुछ गलत निकल जाता ना पकड़के बैट जाते हो अरे सर ने तो यह बोल दिया वो वैसे यहां पर भी समझने की कोशिश तो एक एक वर्ड का मतलब है कि चलो चलो समझ गया ना वापस तो मेरे कहने का मतलब है कि अगर आप इंटर्विव बगरा देन जाना तो उससे पूछ मत लेना मतलब उसको बताना खुद से कि सर दो तरीके की कंटिन्यूटी पतलग तुमने इंटर्विवर से वहाँ पे पूछ लिया कि सर ने बोला था कि अग सिस्टम में किसकी बात करने बाद सिस्टम में हमजलरी बात करें लिवके सभुर्य अगर आपको समझाता हूं और यही जैसे कही सारे लोगों को मैंने देखा पॉल रहा था कि उनफैट इस इससी कोय difficult Si continuous time signal की सिंपल सी definition है कि जहां पे भी आपका इंडिपेंडेंट वेरियेबल टी समझ गए ना function महां पर defined हो function नहीं defined हो कोई दूर दूर तक लेना देना है क्योंकि function का defined होना या ना होना उसके amplitude की continuity पर सवाल लोगों को समझ में आ गया बता रहे हर एक पॉइंट कर डिफाइन होना चाहिए ऐसा कोई definition नहीं होता है वह amplitude का define होना ना होना उसके amplitude के continuity पर सवाल अब देखो जैसे यहां पर लिखा हुए xt is equal to 1 by t तो आपके हिसाफ से तो यह continuous time signal होना ही नहीं चाहिए क्योंकि यह 0 या 0 प्लस पर कहां को टेंट कर रहा है infinity को टेंट कर रहा है समझ गया ना 0 minus को minus infinity पर 10 कर रहा है तो आपके definition के हिसाफ से तो इसको continuous time होना ही नहीं चाहिए बड क्या continuous time की definition है क्या यह तो definition ही नहीं है continuous time देखने का मतलब क्या है यह देखो t लिखा हुए काम खता हुए यहां पर t लिखा हुए काम खता हुए वह graph कैसा बनता है define होता है की नहीं होता है उससे हमें दूर दूर तक कोई ले ना देना है नहीं तो continuous time signal का simple सा मतलब है जहां पर independent variable small t लिखा होगा वो सारे के सारे आपके continuous time signals हो जाए कितने लोग मेरी बात से agree कर रहे हैं या समझ पा रहे हैं या समझना चाहते है कि अगर कर दो कि अगर करने का मैं टाइम दूगा पीडियेफ मुझे तुमसे चाहिए लास्ट में इस बात का ध्यान रखना ठीक है तो जितने भी लोग कमेंट सेक्शन में आते जारो सबका मैं नाम भी नोट करवाता जारो तो किसी को भी मैं बाद में बोल के मांग सकता हूं कि भाई मुझे पूरा का पूरा पूरा पीडियाप भेजो पूरे नोट का कमप्लीट है कि कुछ समझ में आया क्या चल रहा भी तर चलें आगे चलो तो इतना सिंपल हो गया continuous time कोई पूछता तो बता दो जहां टी लिखा वो continuous time कोई बाती गत्म होगे चलो डिस्क्रीट टाइम प्या जाए है से चल сकते हैं डिर्ट टांट के बारे में अगर आपसे कोई पूछता कि वॉट इस डिस्क्रीट time सिगनल तो आप बोलोगे अगर कोई मुझे continuous time सिगनल देता है और अगर मैं उसकी uniform sampling कर देता हूं, uniform sampling का मतलब क्या होता है कि मैं उस particular signal को डिफरेंट डिफरेंट जगह से ब्रेक कर देता हूं डिफरेंट डिफरेंट जगह से ब्रेक करने का मतलब पहले वो signal time के हर एक value के लिए कुछ ना कुछ amplitude शो कर रहा था अब मैं क्या करूंगा उसको time के सिर्फ और से किसी specific values के लिए amplitude शो करने का मौका दूगा तो जैसे कि मानलो हमारे पास सिगनल था एक सब्सक्राइब इस एक स्विच से गुजा रहा जो स्विच इन पर्टिकुलर इंस्टेंट पर एक मोमेंट के लिए क्लोज हो रहा है मचलब जैसे ही टी कॉल डू जीरो हुआ यह स्विच यहां पर क्लोज हुआ वापस से उपन होगे तो समझ लो कि यह आपका एक ब्रेक पैडल जैसा है कि ब्रेक दबाया जैसे आप पाउं हटा होगे वापस यह पैडल उपन होगे ठीक है फिर आपने क्य क्या है कि वापस से पैडल दबाया और इसको ओपन कर लिए यह जो आप इस युगल टू टीस टीस यहां पर क्लिट कर रहूं है यह का नाम होता है सांप्लिंग इंटरल यानि टीस टीस की डूरेशन पर आप सैंप्लिंग क्लिट करना चाहते हो और जाहिर सी बात है कि अग बहुत ही पॉपलर होते हैं ज्यादा तर टाइंपिस का जो नाम है सैंप्लिंग रेट वह ज्यादा पॉपलर होते हैं जो सैंप्लिंग रेट वर्ड है वह आपका ज्यादा पॉपलर होता है इसकी यूनिट भी वेरी करती है आप देखोगे कभी-कभी इसकी यूनिट होती है तो नोट कर लो इसको फिर एक signal को यहां से पास करके देखते हैं यह जो ब्रेक पैडल लगा हुए इस ब्रेक पैडल से सिग्नल को पास करके देखते हैं आउटपुट किया था कैसे बनता है और उसका नोटेशन किस तरीके से यूज़ करने वाले करेक्ट देखो और बता हुए करते रहार नोट करते रहो एक ही घंटी की करेगा यहां पर इसका जो ओपन या क्लोज होना है वो सिग्नल से मिशा इंडिपेंडेंट होना चाहिए ठीक है मतलब इस स्विच की जो ओपनिंग और क्लोजिंग है वो सिग्नल के एंप्लिटूट पर डिपेंड ही करना चाहिए अगर तुम डायोट लगा दोगे वहाँ है ओके चलो आप वर क्या करते हैं यहां से एक सिग्णल को पास करके एक धे ध्यां से जभी लोग इस पूरे के पूरे ग्राफ को मौ यह डिक्राफ है अ को यह अभी है और एक वğलू कं यह डियन शाथ है यह या नहीं हम नहीं and हम यह नहीं चाहते, यह time के हर एक value के लिए amplitude ले आपका, तो देखो simply आपने क्या किया, इसमें इसको switch से pass किया, जब आप इसको switch से pass कर रहे हो, अब आप खुद से बताओ, यह switch कप-कप close करना या फिर इस paddle पर कप-कप पाउँ रखना, t equal to 0 पे, जैसे आप t equal to 0 पर पाउँ यहां पर इसका amplitude A दिख रहा है, यह A वाला amplitude बाहर आगया, बहुत ही आसान है, फिर उसके बाद क्या किया आपने, ts से लेके 2ts के भी इसमें, फिर से switch खुला हुए, इंपुट को output तक कहुँचने का कोई रास्ता ही नहीं मिल रहा है, फिर t equal to 2ts पर 1 second के लिए आप close होगे, उसके बाद यह वापस से brake paddle open होगा, तो आप देखोंगे यह वाली sample value है, यह sample value अभी बाहर आ गए, ध्यान से समझते रहे ना पहले, अभी note करने पर ध्यान नहीं देना, fine, तो आप देख सकते हो क्या, अगर मैं बोल देता हूँ कि यह एक sample है, इसको बोल देता हू यह sample है, इसको बोल देता हूँ, एक sample है, तो आप देख सकते हो 2 samples के बीच में, time gap कितना दिखाएं को, ts, इसी वजह से जो 2 samples के बीच का time gap, time interval होता है, उसको आप लोग बोल देते है, sampling interval, तो sampling interval बोलने के पीछे logic है, यह 2 samples के बीच का gap आपको कितना दिख रहे है, fine, दोसे important चीज़ आप notice करने के कोशिश करो कि अगर आप यहाँ पे t की जगह पे small nts रख रहे हो तो क्या यह वाला जो t था यह भी small nts हो जाएगा yes और यह वाला जो t था यह भी small nts हो जाएगा यानि कि अगर मैं mathematical representation देखो तो वो भी मेरे साथ के साथ change होते जा रहे हैं यह वाला जो मेरा x of nts है यह मेरा x of nts यहाँ पे भी इस वाली axis पे nts से replace होगा क्योंकि मैं इस t को भी nts से replace करूँगा और यहाँ पे जो मेरा t present था इसको भी मैं nts से replace करूँगा सबको point समझ आ गया है अगली स्लाइड में देखते हैं mathematical procedure फिर आ जाते हैं कुछ questions पे तो आज की class में चाहता हो कि हम लोग चार question भी कर लें तो फटा फट इसको note करो और next question में आते हैं तो कितने लोगों को समझ आ गया कि ultimate हमारा काम क्या था कि हम सारे amplitude को हर एक time instant पे बाहर में दाने लाना चाहते हैं हम चाहते हैं कि वो कुछ discrete time intervals पे ही amplitude को show कर पाए तो हमने क्या कर उसको एक switch से पास कर दिया अब कुछ-कुछ ही discrete amplitude output पे जा पा रहे हैं सारे के सारे जा ही नहीं पा रहे हैं इस वज़े से हुआ क्या कि पहले जो यह सारा का सारा time interval आप कवर कर रहे थे ना वो अब अलगलग instances में convert हो गया तो इस signal का जो amplitude आ रहा है वो 0 PR है, TS PR है, 2 TS PR है, 3 TS PR है तो आपने जो पूरा का पूरा एक continuous time access थी उसको आपने discrete time access में break कर दिया correct? yes note कर लो, अराम से समझ लो, जल्दी बिल्कुल नहीं है समझते हुए चलेंगे, सीखते हुए चलेंगे ठीक है? ओके? आते हैं dependent variable, independent variable क्या रहे है? उसकी चर्चा करता है अब एक चीज़ सभी लोग यहां से मुझे सोच समझ के बताएंगे कि यहां पर मुझे बताना जो आपने n वाला variable यूज़ किया है क्या इसका integer होना must है? yes, क्यों? इसका integer होना इसलिए must है क्योंकि आप चाहते हो कि जो मेरा output है या तो वो t equal to 0 second वाला sample बाहर है या तो t equal to ts second वाला बाहर है या तो t equal to 2 ts second वाला बाहर है यानि कि ts आपने एक sampling interval दिया और आप चाहते हो sampling interval का मतलब भी होता है कि आप चाहते हो कि 2 samples के बीच का gap हमेशा ts maintained रहे तो 2 samples के बीच का gap अगर ts हमेशा maintained रहेगा तो n का यहां पर integer होना आपके लिए हो जाता है must अब एक चीज और देखना जो final चीज है mathematically देखो होता क्या है कि जो x of n ts है उसको हम किस से represent कर देते हैं x of n से आप मुझे खुद बताओ अगर कोई function n ts का function है जिसमें ts constant है तो क्या वो x of n का भी function हो जाएगा या नहीं हो जाएगा ध्यान से समझने है यहाँ पे यह point थोड़ा सा again disputed होता है वही चीज मैं आपको समझाने के कोशिश कर रहा हूँ अगर कोई चीज x square का function है तो क्या वो x का भी function हो जाएगा अपने आप ही हो जाएगा कोई चीज अगर 2x का function है तो क्या वो x का भी function हो जाएगा बिल्कुल हो जाएगा तो पहला assumption signal or system में जो माना जाता है वो यह माना जाता है कि कहीं पे भी अगर x of n ts दिखता है तो उसको हम n का function मान लेंगे या आगे से चलके हम उसको x of n से represent करेंगे जहाँ पे n हमेशा हमारे ले किसका काम करेगा n will always behave as an integer quantity Are you understanding this point? Yes, पहली चीज़ तो तो इस notation को मैंने change किया मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कि x of n ts से हम x of n तक पहुंच रहे हैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ मैं बोल रहा हूँ x of n ts को हम x of n से हमीशा designate करने वाले हैं दूसरी important चीज़ आप यहाँ पे notice करो कि यह वाली जो axis थी अगर इस वाली axis को मैं ts से normalize कर देता तो क्या मुझे? यहाँ पे जो n मिलता इसकी value हमीशा integer ही मिलने वाली थी? भूली Yes अब मैं इन सारी चीज़ों को one by one आपको flow chart में समझाता हूँ जब भी आपको कोई भी graph दिया रहेगा x of t versus t का तो आप सबसे पहले क्या करने वाले हूँ? सबसे पहले आप जो t लिखा हूँ उसको n ts से replace करोगे तो उससे होगा क्या? ये वाला tb n ts से replace हो जाएगा ये वाला tb n ts से replace हो जाएगा ऐसा करने के बाद आप इस वाली axis को t s से क्या कर दोगे? नॉर्मलाइज कर दोगे और इसका जो representation है वो representation ही आप x of n लिखता हूँ आप इसको बोलोगे कि अब मैं आगे से इसको x of n बोलना पसंद करूँगा बट इस वाली axis को मैं t s से simply क्या कर देता हूँ? नॉर्मलाइज कर देता हूँ तो eventually जो आपको graph देखने को मिलता है वो मिलता x of n versus n का तो आपने देखा भी होगा अगर कभी signal system पढ़ा होगा या कभी सुना होगा तो आपने देखा होगा कि जो discrete time signal का graph होता वो हमेशा x of n versus n होता है तो आपको समझ आ रहे हैं कि यह x of n कहां कहां से गुजर के आया और यह n कहां कहां से गुजर के आया x of n कैसे मिला? आपने t को nts रखा फिर उसी nts को x of n से represent किया यह n कहां से मिला? यह पहले t था बाद में nts हुआ, बाद में आपने इसको normalize किया तब कहीं जाके आपको यह x of n यहां देखने को मिल रहे है तो ओफिली यह basic भी आपको clear हुआ कि xt versus t से आप xn versus n तर graphically कैसे पहुँच रहे हैं या सौर्ण अगर graphically समझ गए हो तो mathematically भी समझना बहुत आसाल है session के end में यह भी बताऊंगा आपको याद कितना रखना है नोट्स तो बनाते जाएंगे proper इसका नोट्स बनाओ और साथ के साथ मैं यह भी बताऊंगा कि session के end में कितनी चीज़ें याद रखनी कितनी चीज़ें भूल जाना है कि कितनी चीज़ें हमको याद रखनी है और कितनी चीज़ें हम बस सुने तो बताऊ यार confirm करो फिर आते mathematical process को चलो अब देखो आज की date में जो आपको सीखना है इसके पहले जितनी भी चीज़ें आपने पढ़ी आप उसको simply भूल सकते हो उसका आगे के logic से ज्यादा लेना देना कुछ है नहीं मतलब उसको बार बार रिवाइस करने के सरवत नहीं यह जो आज की class का last point है यह आपको याद होना चाहिए इस पर based आपको बहुत सारे questions समझ लेना आज की पूरी class का conclusion ही है ठीक है तो एक continuous time signal को discrete time signal में कैसे convert करेंगे यह चीज़ हम यहाँ पर सीपना चाहते है देखे जरह आपको एक signal दिया है x of t is equal to f of t where t is existing between a to b यह दिख रहा है सभी को एक बार मुझे यह बता दो कि आपको यह दिख रहा है कि आपको conversion क्या करना है सम x of t is equal to any function f of t t square t cube e power minus t sin t cos t कुछ भी दिखा होगा वो यहाँ पर mention कि और t की range भी इसमें बता रहा है कि t आपका ACB के वीच में होना चाहिए यह point तो हमको दिख रहा है सबसे पहला step आप क्या करोगे put t is equal to nts आप देखो t is equal to nts कहां कहां रखना है समझने है मेरी बात को बहुत ध्यान से हर जगे पर आपको t is equal to nts पुट करना है यह पहला step done first step so this is your step number correct step number two यह जो x of nts है इसको simply आप x of n से represent करेंगे जैसे अपने deal में थे अपने deal यह थे जो यह x of nts होगा यहाँ पे तो हम हमेशा x of n से represent करेंगे बट यहाँ पे put value of ts यहाँ पे हमेशा value of ts put करेंगे इस साइड में और यहाँ पे तो खेर थाई तो यह हो जाएगा a by ts b by ts यह दो steps ना बहुत crucial तो आज की class में अगर कोई भी चीज़ आपको याद रखना है यह steps याद रखना कि मैंने आपको क्या क्या steps में समझाएगा आपको कभी भी x of t is equal to f of t दे रखाओ where t is between some range a to b तो t is equal to nts पहले हर जगाए पर पूट करेंगा तो step 1 complete हो जाएगा फिर इस x of nts को directly x of n के तौर पर transport कर लेना बाकी हर जगह पर आप ts की values पूट करोगे whatever is the value and you will calculate this value अगर आपको यह flow chart समझ में आ गया हो तो question पर immediately it's time to experience something glorious unacademy combat compete crack conquer a challenging gate contest engineered to give you an experience like none other where you put your knowledge to test and battle it out with the best to bring out the best in you unacademy combat is the most competitive gamified contest for gate till date with the best of the questions by best educators with detailed video solutions from top educators right after each contest combat live with peers to get real-time rankings and win-win participate in every contest to improve your ratings challenging contests every fortnight or alternate sunday live ranking after every question big rewards for top rankers your passion to crack gate deserves this your hard work towards your dream deserves this fuel your inner fire for the ultimate gate challenge unacademy combat register now you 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 you